हेलो नमस्कार दोस्तों, आप सबका फिर से स्वागत है मेरे इस यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले यानी तीन ड्रीम इलेवन के विनिंग टीम्स हम देखने वाले HBSC versus FAR की। जी हाँ दोस्तों, काफ़ी इंटरेस्टिंग टीमें बनने वाली, काफ़ी ज़बरदस्त टीमें बनने वाली, जिससे आपको कुछ ना कुछ अच्छी कर से अर्निंग आज होने ही वाली है। जैसे कि मैंने मैच का हाईलाइट करके दिखा दिया, उस पर आपको क्लिक कर लेनी है। अगर आपने अब तक टीम नहीं बनाई तो आपको क्रिएटर टीम पर क्लिक करनी है, लेकिन मैं ऑलरेडी तीन टीम यहाँ पे बना के रख चुका हूँ, जिसे एक एक करके मैं आपको एडिट करके दिखाता जाऊँगा किस किस को लेना है, किसको नहीं लेना है, आखिर में कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो वीडियो को शुरू करने से पहले रिक्वेस्ट करता हूँ दोस्तों, जबकि आप पूरे वीडियो में खो जाए इससे पहले आपको रिक्वेस्ट ज़रूर करूँगा कि पहले ही चा-, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक करना ना भूले। साथ ही साथ, अ, टेलीग्राम के लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिए है, वहाँ उसे भी ज़रूर ज्वाइन कर लीजिए। चलिए my team पर क्लिक कर लेते हैं और पहली टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। सबसे पहले टीम में मैंने दोनों कीपर को शामिल कर लिया है जिन्होंने सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस किया अभी तक, अ, वो है टी विजे और ए ट्रिब्यूट। तो इस तरह से दो कीपर को प-, पहली टीम में मैं ले रहा हूँ, दूसरी टीम में बा-, हम देखेंगे क्या चेंजेस कर सकते हैं। बैटिंग की बात करें तो टी टेन के हिसाब से बैटिंग सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा रहती है। अ, यहाँ पे मैं पहली टीम में पांच बल्लेबाजों के साथ जा रहा हूँ। जी हाँ दोस्तों, जे ट्रिप के साथ जा रहा हूँ, एन सिंह के साथ जा रहा हूँ, जे सैमर्स के साथ जा रहा हूँ, टी वेलबर्ग के साथ जा रहा हूँ और यहाँ पे बी बॉड बॉर्डनजिक को के साथ भी जा रहा हूँ। तो इस तरह से पांच बल्लेबाजों को लेने का इस मतलब ये है दोस्तों कि आप बल्लेबाजी अगर चलती है और, अ, काफ़ी ज़बरदस्त पॉइंट आपको मिलने वाले हैं। इस वजह से मैंने इस तरह से पांच बल्लेबाज और, अ, दो कीपर यहाँ पे शामिल कर लिए। इसके बाद ऑलराउंडर में ऑफकोर्स एक ही ऑप्शन मेरे पास रहने वाला है, वो है एम सिंह का। इसके अलावा मैं किसी और को अभी फ़िलहाल तो नहीं ले पाऊंगा, लेकिन आगे की दो टीमें हैं जो कि काफ़ी बढ़िया, ये भी टीम, टीम बनने वाली है और वो भी टीमें काफ़ी खतरनाक बनने वाली। तो गेंदबाजी की बात कर लेते हैं तो गेंदबाजी में आप देख सकते हैं जे डी मे को मैं इस टीम में रखूंगा, एफ विंग को रखूंगा, जी रिचर्डसन को रखूंगा। तो इस तरह से पहले तीन जो बेस्ट गेंदबाज है इनको मैंने शामिल कर लिया है। इसके अलावा भी कोई और काफ़ी सारे ऑप्शन है जिनको आगे हम ज़रूर चेक करेंगे। तो कुल मिला के पहली टीम देख सकते हैं दोस्तों काफ़ी बढ़िया बन चुकी है और हमारी क्रेडिट जो है पूरी तरह से खल्लास हो चुकी है, पूरी तरह से ख़त्म हो चुकी है। तो इस वजह से मुझे लगता है कि आज की ये टीम तो काफ़ी ज़बरदस्त जाने वाली है। चलिए कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं। तो आप जैसे कि देख पा रहे हैं यहाँ पे मैंने कैप्टन एम सिंह को बनाया। जी हाँ दोस्तों, जैसे कि मैं पहले ही बताता हूँ, प-, पहली टीम में मैं जनता जनार्दन के साथ जाता हूँ। तो एम सिंह को 41% से भी ज़्यादा, करीब करीब 42% लोगों ने कैप्टन बनाया। वही वाइस कैप्टन मैं एफ विंग के साथ जा रहा हूँ, काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस रहा इनका, अ, तो ज़रूर आप इनके साथ जा सकते हैं एज अ वाइस कैप्टन। चलिए टीम प्रीव्यू कर लेते हैं।
जैसे कि आप देख पा रहे हैं मेरे पास दो कीपर है, टी विजे और ए टिब। अगर बात करें बैटिंग के तो पांच बल्लेबाजों के साथ मैं जाने वाला हूँ। N Singh, T Warburg, B मॉडजिक, J Summers, J Tripp. इस तरह से पांच बल्लेबाज दो कीपर है, यानी कोई भी बैटिंग में अच्छा खेले आपको पॉइंट ज़रूर मिलने वाले। उसके बाद एम सिंह है मेरे पास, ऑलराउंडर में सिर्फ एक ही है। अगर बात करें गेंदबाजी की तो तीन बल गेंदबाजों को हमें कंपल्शन लेना होता है। जी डी में को लिया है, एफ विंग को लिया है और जी रिचर्डसन को लिया है। तो देख सकते हैं दोस्तों काफ़ी इंटरेस्टिंग और काफ़ी ज़बरदस्त टीम बनी है। इसीलिए मैं बोल रहा था कि कुछ ना कुछ अच्छी खासी अर्निंग आपको ज़रूर होने वाली है। तो इस टीम को आप ऑफकोर्स ग्रैंड लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, स्मॉल लीग के लिए यूज़ करके इसे वेस्ट मत कीजिएगा, क्योंकि ये team full of grand league के लिए बनाई गई है। तो इस टीम को अगर आप एक ग्रैंड लीग लगाने के बाद अगर आप स्मॉल लीग लगाना चाहते हैं तो ज़रूर लगा सकते हैं, लेकिन ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा बेटर टीम है, तो इसीलिए ग्रैंड लीग के लिए ही यूज़ कीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, अब चलते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन की फिर से बात करें तो एम सिंह को कैप्टन बना है, काफ़ी अच्छा ऑलराउंडर है। हाँ, हालांकि एक बात ज़रूर कहना चाहूँगा कि लास्ट दो मैचेस में इनका परफॉर्मेंस थोड़ा डाउन ज़रूर रहा, लेकिन उसके पहले जो पाँच छः मैचेस खेले इन्होंने काफ़ी तोड़ू मैचेस खेले, काफ़ी तोड़ू फोड़ू गेम खेला इन्होंने, तो ज़रूर आप इनको कैप्टन बना सकते हैं। एफ विंग को वाइस कैप्टन बनाने के पीछे जो रीज़न ये है कि दोस्तों काफ़ी अच्छी विकेटें इनको मिल रही है, तो ज़रूर आप इनको वाइस कैप्टन बनाएंगे तो काफ़ी फ़ायदा होगा। और अगर आप यहाँ पे उनको कप्तान बनाते हैं और तीन टीमों से ज़्यादा अगर आप टीमें लगाते हैं तो कहीं ना कहीं कैप्टन भी ज़रूर बनाएगा, काफ़ी ज़बरदस्त फॉर्म में है और विकेटें भी अच्छी खासी ले रहे हैं। तो चलिए दोस्तों इस टीम को क्लोज करते हैं, सेव कर लेते हैं और दूसरी टीम को मैं आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। पहली टीम में मैंने पांच बल्लेबाजों को लिया, लेकिन इस बार दो एक कीपर को लूँगा, दो कीपर को पिछले टीम में लिया था, तो टी विजय को मैंने इस टीम में शामिल किया है, इसके अलावा किसी और को नहीं लूँगा। बैटिंग में अब मैं तीन ही बल्लेबाजों के साथ जाऊंगा। जी हाँ दोस्तों, तीन बल्लेबाजों को, जेड ट्रिप को ले रहा हूँ, एन सिंह को ले रहा हूँ और टी वाल्डबर्ग को ले रहा हूँ। ये काफ़ी ज़बरदस्त बैटिंग कर रहे हैं तीनों के तीनों, तो ज़रूर आप इन तीनों के साथ जाएंगे तो ज़्यादा फ़ायदा होने वाला है। इसके अलावा अब बात करते हैं कि ऑलराउंडर, पिछले टीम में मैं एक ही ऑलराउंडर लिया मैंने लिया था, लेकिन इस बार मैं चार ऑलराउंडर ले सकता हूँ, मैक्सिमम मैं चार ऑलराउंडर ले सकता हूँ ड्रीम इलेवन में, तो वो चारों मैंने इस टीम में ले ली है। जैसे कि आप देख पा रहे हैं एम सिंह, सी परचेड, बी कारमैन और चौथे जो है डब्लू परचेड। इस तरह से चार ऑलराउंडर को मैं ले रहा हूँ। अगर आप लेना चाहे तो ए अहमद को ले सकते हैं, लेकिन परफॉर्मेंस इतना अच्छा नहीं है कि उन्हें टीम में ले सके। अगर आप लेना चाहे तो ज़रूर चेंज कर सकते हैं, लेकिन बेस्ट चार ऑलराउंडर मैंने इस टीम में शामिल कर लिए। अब चलते हैं गेंदबाजी पर, तो देख सकते हैं जी डी में को रखूँगा ऑफकोर्स, उसके बाद मैं एम फिंग को भी रख रहा हूँ, जी रिचर्डसन को मैंने पिछले टीम में लिया है तो इनको एक जगह पे मैं ड्रॉप करूँगा, एस विंग को भी ले रहा हूँ यहाँ पे। तो कुल मिला के तीनों जो बेस्ट गेंदबाज थे उनको मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है। तो देख सकते हैं दोस्तों फिर से यहाँ पर हमारी क्रेडिट ख़त्म हो चुकी है, यानी हमने काफ़ी खतरनाक टीम फिर से बना ली है। तो चलिए फिर से कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं और इस खतरनाक टीम को दो अच्छे खतरनाक कैप्टन और वाइस कैप्टन दे देते हैं। कंटिन्यू पर क्लिक कर लेते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं सी परचेड को मैंने कैप्टन बनाया, काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस रहा इनका भी अभी तक, तो ज़रूर आप इनको कैप्टन बना सकते हैं। और बी क्या कैनमैन को इस टीम का वाइस कैप्टन बनाऊंगा, ये भी अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं और आगे भी कर सकते हैं। तो अब टीम प्रीव्यू करते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं टी वीजी को मैंने इस टीम में लिया है एज अ विकेट कीपर, इसके अलावा किसी और कीपर को मैं नहीं लूँगा। बैटिंग की बात करें तो टी वॉलबर्ग, एन सिंह और जे ट्रिब, इस तरह से तीन बल्लेबाजों को मैं इस टीम में लूँगा। पिछली टीम में मेरे पास एक ही ऑलराउंडर था और पांच बल्लेबाज मेरे पास थे और दो कीपर थे, लेकिन इस बार तीन ही बल्लेबाज और एक कीपर कम कर, मतलब दो की बैट्समैन कम कर लिए और एक कीपर कम कर लिए, जिसकी वजह से मेरे पास ऑलराउंडर में सबसे ज़्यादा ऑप्शन है यहाँ पे। जितने मतलब ड्रीम ड्रीम इलेवन में हम मैक्सिमम चार ऑलराउंडर ले सकते हैं, तो मैंने यहाँ पे चार ले लिए, एम सिंह, बी कामयान, डब्लू परचर्ड और सी परचर्ड। इस तरह से चार अच्छे खासे जो बेस्ट फॉर्म है इन चारों को मैंने इस टीम में शामिल कर लिया। इसके बाद F Fink, S Fink, J D में, इस तरह से तीन अच्छे खासे गेंदबाज जो कि सबसे बेस्ट फॉर्म में है और अच्छी खासी विकेटें मिल रही है, तो इनको मैंने इस टीम में शामिल कर लिया है। तो देख सकते हैं काफ़ी अच्छी टीम बनी है, काफ़ी खतरनाक टीम बनी है। ज़रूर कहूँगा इस टीम को भी ग्रैंड लीग के लिए ही ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कीजिएगा, लेकिन स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ग्रैंड लीग में एक ग्रैंड लीग लगाने के बाद ही इसे भी स्मॉल लीग के लिए यूज़ कीजिएगा, क्योंकि काफ़ी खतरनाक टीम बनी है, ज़रूर आपको अच्छी खासी अर्निंग होगी। दोस्तों आज मेरा बात सुन लीजिए, तीनों टीमें आप ग्रैंड लीग के लिए ज़रूर लगाइएगा, लेकिन अगर आपको स्मॉल लीग के लिए लगानी है तो एक एक टीम ग्रैंड लीग के लिए ज़रूर लगाइएगा, उसके बाद ही स्मॉल लीग के लिए लगाइएगा, क्योंकि तीनों टीमें काफ़ी ज़बरदस्त और बेस्ट बनी है। कैप्टन और वाइस कैप्टन की बात करें तो सी परचेड और बी कामयान को इस टीम का कैप्टन और वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों के दोनों ऑलराउंडर है दोस्तों, बैटिंग और बॉलिंग दोनों में अच्छे खासे परफॉर्मेंस कर रहे हैं और करेंगे भी, तो आपको डबल पॉइंट दे सकते हैं बैटिंग और बॉलिंग दोनों में, तो इसीलिए आपके ज़्यादा फ़ायदा हो सकता है। तो इसीलिए यहाँ पर मैंने इनको दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाया। और दूसरा रीज़न ये है कि इनका फॉर्म भी काफ़ी अच्छा जा रहा है, तो काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है दूसरी भी, तो ज़रूर इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं। उससे पहले फिर से कहूँगा ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कीजिएगा, लेकिन स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। चलिए इस टीम को भी क्लोज करते हैं और सेव कर लेते हैं और तीसरी और आखिरी टीम में आपको एडिट करके दिखा देता हूँ। तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं मैंने कीपिंग में यहाँ पे फिर से चेंज कर लिया है, एट ट्रिप को इस टीम में शामिल कर लिया है। पिछली टीम में टी वीजी को लिया था, इस टीम में नहीं लूँगा। तो अब अगली और आखिरी टीम जो देख रहे हैं उसमें हमने टी ए ट्रिप को लिया है, जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया। बैटिंग में मैंने तीन ही बल्लेबाजों को शामिल कर लिया है, जे ट्रिप को ले रहा हूँ, जे समर्स को ले रहा हूँ, एन सिंह को ले रहा हूँ। तो यहाँ पे अगर आप कुछ चेंजेस करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन मैं इसी तरह से टीम बनाने वाला हूँ।
तो तीन जो बल्लेबाज होने के बाद मैंने इस बार तीन ऑलराउंडर को भी यहाँ पे शामिल कर लिया है। आप चाहे तो ऑलराउंडर कम भी कर सकते हैं, लेकिन मैं तीन ऑलराउंडर मैक्सिमम रखने ही वाला हूँ। एम सिंह सी परचेट को ले लिया है, उसके बाद मैं डब्लू परचेट को भी इस टीम में शामिल कर रहा हूँ। तो मैं एक चेंज भी आपको करके दिखा सकता हूँ। अगर आप परचेट डब्लू परचेट के जगह पे एम बी कल्याण यहाँ पे देख सकते, नहीं ले सकते, पॉइंट नहीं बैठ रहे दोस्तों। जी हाँ दोस्तों, ऑलरेडी फिर से बता दूँ आपको, हमारे ये क्रेडिट फिर से ख़त्म हो चुके हैं। तो हमने तीनों जो टीम्स बनाई काफ़ी ज़बरदस्त बनाई। तो तीन ऑलराउंडर के बाद गेंदबाजी में मैंने पहली टीम में मैंने ज़्यादा से ज़्यादा बैट्समैन लिए थे, दूसरी टीम में मैंने ज़्यादा से ज़्यादा ऑलराउंडर लिए थे। अब मैं ज़्यादा से ज़्यादा गेंदबाज लेने वाला हूँ। एफ विंक को ले रहा हूँ, जे डी मे को ले रहा हूँ, जी रिचर्डसन को ले रहा हूँ और जे जे रिचर्डसन को ले रहा हूँ। तो इस तरह से चार जो बेस्ट गेंदबाज है, अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, उन चार को मैंने इस टीम में ले लिया है। आप यहाँ पे भी कुछ चेंजेस करना चाहे तो ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन टीम काफ़ी बढ़िया बन चुकी है दोस्तों। तो इसीलिए मैं आपको पहले से ही बता रहा हूँ कि तीनों टीमें ज़रूर ग्रैंड लीग की लगाएगा लगाइएगा। चलिए कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं, देख लेते हैं कैप्टन और वाइस कैप्टन किसे बना सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, मैंने जेड ट्रिप को कैप्टन और एन सिंह को वाइस कैप्टन बनाया। ये दोनों भी काफ़ी बढ़िया है दोस्तों और सरप्राइजिंग रहेगा थोड़ा इसकी वजह से यहाँ पे देख सकते हैं जेड ट्रिप और एन सिंह। तो इसके बाद टीम प्रीव्यू करते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं कीपिंग में मैंने एक ही कीपर को लिया है, जे ए ट्रिप को, इसके अलावा किसी और को नहीं ले रहा हूँ। अगर बात करें बल्लेबाजी की तो जे समर्स को ले रहा हूँ, एन सिंह को ले रहा हूँ, जे ट्रिप को ले रहा हूँ। अगर ऑलराउंडर्स की बात करें तो इस बार तीन ही ऑलराउंडर को लूँगा, ऐसा नहीं कि मैं हर बार चार ऑलराउंडर को ले रहा हूँ। इस बार मैं तीन ही ऑलराउंडर के साथ जाऊँगा, सी परचेट और डब्लू परचेट और एम सिंह। इस तरह से तीन ही अच्छे खासे ऑलराउंडर मैंने इस टीम में शामिल कर लिए। इसके अलावा भी अगर आप आप देख पा रहे हैं मेरे पास ए ट्रिप है, इसके अलावा किसी और कीपर को मैं नहीं ले रहा हूँ। पहले टीम में ऑलरेडी मैं दो कीपर ले चुका था। अब बात करते हैं कि बल्लेबाजों की, तो जे समर्स को ले रहा हूँ, एन सिंह को ले रहा हूँ, जे ट्रिप को ले रहा हूँ। तो इस तरह से तीन ही बल्लेबाज इस टीम में मैं शामिल करूँगा। ऑलरेडी पांच बल्लेबाज मैं पहली टीम में ले चुका था। गेंदबाज ऑलराउंडर्स की बात करें तो लास्ट मैच मतलब पिछले टीम में मैंने चार ऑलराउंडर्स को लिया था, लेकिन इस बार मैं चार ऑलराउंडर्स को नहीं लूँगा, तीन ही ऑलराउंडर्स को लूँगा। सी परचड़, डब्लू परचड़, एम सिंह, इस तरह से तीन ही ऑलराउंडर है जो बेस्ट है। आ, मतलब इनसे भी अच्छा और ऑलराउंडर है, लेकिन उनके क्रेडिट के दिक्कत की वजह से मैं नहीं ले पाया, लेकिन ये तीन मैं ज़रूर लूँगा। अगर बात करें गेंदबाजी में मैंने सबसे ज़्यादा ऑप्शन रखे एफ विंक, जे डी में, जी रिचर्डसन और जे रिचर्डसन। तो इस तरह से चार अच्छे खासे गेंदबाजों को भी मैंने इस टीम में शामिल रखा है। तो कुल मिला के हमारी टीम काफ़ी अच्छी बन चुकी है। ज़रूर इस टीम को भी मैं ज़रूर कहूँगा ग्रैंड लीग के लिए ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ कीजिएगा। स्मॉल लीग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन एक ग्रैंड लीग के लिए यूज़ करेंगे, उसके बाद आप इसे स्मॉल लीग के लिए यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि आपको ज़्यादा अर्निंग करनी है और अच्छी खासी अर्निंग करनी है तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा ग्रैंड लीग के लिए इस टीम को यूज़ करना ही होगा।
तीनों टीमों को आपको एक्चुअली आज ग्रैंड लीग के लिए लगाना ही होगा, तभी आप सो देख पाएंगे कि कुछ ना कुछ अच्छा खासा अर्निंग आपको होगी या फिर आप ग्रैंड लीग भी ज़रूर जीत सकते हैं। तो कुल मिला के ये टीम भी काफ़ी बढ़िया बन चुकी है। हाँ, थोड़ा हट के यहाँ पे कैप्टन और वाइस कैप्टन डिसाइड किए मैंने, काफ़ी कम लोगों का ध्यान गया है इन पर, लेकिन ज़रूर आप इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बना सकते हैं। जेड ट्रिप को कैप्टन बना रहा हूँ, एन सिंह को वाइस कैप्टन बना रहा हूँ। दोनों के दोनों बेस्ट बैट्समैन है दोस्तों और अच्छी खासी बैटिंग कर सकते हैं और स्ट्राइक रेट भी काफ़ी बढ़िया रख सकते हैं। तो ज़रूर आप इन दोनों को कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाएंगे तो काफ़ी फ़ायदेमंद साबित हो सकता है। तो काफ़ी बढ़िया टीम बन चुकी है, इस टीम को भी अभी क्लोज कर लेते हैं, सेव कर लेते हैं। और आखिर में यही कहूँगा दोस्तों, इन तीनों टीमों में अगर आपको लगता है कुछ चेंजेस करने हैं तो आप ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन वैसे तो तीनों टीमें काफ़ी ज़बरदस्त बनी है और आपको लगता है कि कैप्टन और वाइस कैप्टन भी सही नहीं है तो आप वहाँ पे भी चेंज कर सकते हैं। आप अपनी मर्ज़ी से ज़्यादा चेंजेस मत कीजिएगा, एक आध दो चेंजेस करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगा। चलिए दोस्तों, I hope आपको तीनों टीमें और मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इसे लाइक, शेयर और कमेंट ज़रूर कर दीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर भी क्लिक कर दीजिए। साथ ही साथ अपने टेलीग्राम की लिंक, जैसे कि मैंने पहले ही बताया था शुरुआत में कि दी है डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे जाके उसे ज्वाइन ज़रूर कर लीजिए ताकि कुछ भी चेंजेस रहते तो मैं आपको बता सकूँ कि आप किससे ड्रॉप कर दिया गया है और किसको ड्रॉप करना चाहिए और उनकी जगह पे किसको ले सकते हैं। ये सब बातें मैं आपको टेलीग्राम पे ज़रूर बताऊँगा। साथ ही साथ कुछ और भी अपडेट रहती है मैच के बारे में तो वो भी मैं आपको बता सकता हूँ। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you, धन्यवाद, गुड बाय।